हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज सुबह की तेरह बड़ी खबरें, तेरह बड़ी अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। आज है सत्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस बुधवार। दोस्तों आज की मैं आपको पहले बता दूँ, आज की जो अपडेट्स हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। जिस दिन मैं यहाँ पे ऊपर मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखूँ तो समझ जाया करो कि कुछ इंपॉर्टेंट है। ओके, तो एचपीयू की तरफ से बहुत सारी अपडेट्स जो है आई हुई हैं, वो आपको मैं बताने वाला हूँ। एक अपडेट नहीं है, बहुत सारी अपडेट्स हैं, वो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दूसरा है, कमेंट आ रहे हैं बहुत सारे कि क्या H P U U G की जो डेट शीट आई है वो चेंज होगी या नहीं। इनकी प्रैक्टिकल परीक्षाएं इस दिन से, और आर्मी भर्ती से रिलेटेड कुछ अपडेट है, हिमाचल लेटेस्ट अपडेट्स है यहाँ पे, ठीक है, और जॉब्स के लिए, जॉब के लिए, तो वो यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं पहले अपडेट से। तो ये रही, प्रदेश के लिए दो हज़ार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट हुए मंजूर, धन की कमी नहीं आएगी आड़े जयराम। तो मुख्यमंत्री बोले अब छः सौ पचासी दशमलव अट्ठावन हेक्टेयर क्षेत्र में धरातल पर उतरेंगे सैकड़ों प्रोजेक्ट। सुप्रीम कोर्ट का किया शुक्रिया। केंद्रीय विश्वविद्यालय परिसर के लिए भी वन क्लियरेंस मिलने की उम्मीद। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने जो है सूबे के सैकड़ों प्रोजेक्टों को हरी झंडी मिलने के बाद सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया किया। उन्होंने कहा कि लंबे समय से अटके इन प्रोजेक्टों को अब करीब दो हज़ार करोड़ रुपए से छः सौ पचासी दशमलव अट्ठावन हेक्टेयर क्षेत्र में जमीन पर उतारा जा सकेगा। कोरोना काल में पटरी से उतरी अर्थव्यवस्था के बीच इन प्रोजेक्टों के लिए बजट के लिए सवाल पर सीएम ने कहा कि प्रदेश सरकार के पास पर्याप्त धन है, फिर भी कोई कमी आएगी तो केंद्र से बात की जाएगी। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, पूरा यहाँ पे डिटेल में समझाया गया है कहाँ पे कितनी परियोजनाएं हैं, कहाँ पे कितने जो है लागत आएगी, कितने रुपए लगेंगे, सब कुछ यहाँ पे बताया गया। पूरा आप डिटेल में पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो, ये कुछ यहाँ पे डिटेल में बताया गया है। दोस्तों वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, तेरह अपडेट्स हैं यहाँ पर, बाहर मैं तीन चार ही लिख पाया हूँ। ओके, पूरी आपको वीडियो में दिख जाएगी, सभी की सभी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये आप देख लो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, हिमाचली बोनोफाइड के लिए अब छोड़नी होगी नेपाल की नागरिकता। तो हिमाचल प्रदेश में सरकारी योजनाओं और नौकरी पाने के लिए यहाँ रह रहे नेपाल मूल के बाशिंदों को अब अपने देश की नागरिकता छोड़नी पड़ेगी। प्रदेश के अतिरिक्त मुख्य सचिव कार्मिक प्रबोध सक्सेना की ओर से जारी अधिसूचना में स्पष्ट किया गया है कि हिमाचली बोनोफाइड सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। अगर कोई व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं है तो उसे हिमाचली बोनोफाइड सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाएगा। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और अगर ये देख लो तो हिमाचली बोनोफाइड के लिए अब उनको छोड़नी होगी नेपाल की नागरिकता, अगर नेपाल से हैं तो। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, सैकड़ों अभ्यर्थियों ने दी सीनियर असिस्टेंट लाइब्रेरियन भर्ती की परीक्षा। दोस्तों बात हो रही है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की तरफ से। तो इन्होंने एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया है सीनियर असिस्टेंट अकाउंटेंट और लाइब्रेरियन की लिखित परीक्षा।
तो उनका एग्ज़ाम अभी हो गया है और ये इसके लिए जो है पाँच परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। सीनियर असिस्टेंट अकाउंटेंट के चार पदों को भरने के लिए पाँच सौ निन्यानवे अभ्यर्थियों को कॉल लेटर जारी किए गए थे। इनमें से एक सौ चौहत्तर अभ्यर्थी ही परीक्षा देने पहुँचे थे। लाइब्रेरियन के एक पद के भरने के लिए चार सौ इक्यासी अभ्यर्थियों को कॉल लेटर जारी किए गए थे और एक सौ सात ही लिखित परीक्षा में भाग लिया था। एक सौ सात जो है इन्होंने एग्ज़ाम दिया है एक वैकेंसी के लिए। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के सत्रह हज़ार छिहत्तर आवेदन रद्द। शायद मैं आपको कल भी बता चुका हूँ दोस्तों, junior office assistant J O A I T के लिए ये अपडेट है। तो सत्रह हज़ार छिहत्तर से अधिक आवेदन जो है यहाँ पे रिजेक्ट किए गए हैं, चाहे वो फ़ीस फ़ीस के लिए हो, किसी ने फ़ीस पे नहीं की है तो हो सकता है कईयों का कुछ हो ना हो, कईयों ने फ़ीस पे कर दी हो फिर भी आ रहा हो, तो वो आपको उससे कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। H P S S C Hamirpur से कॉन्टैक्ट आपको उनसे करना पड़ेगा। ओके, तो वो ठीक हो जाएगा अगर आपने फ़ीस पे कर दी है तो। ठीक, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। विदेश में नौकरी का सपना है तो आए शाहपुर I T I. दोस्तों यहाँ पे जॉब की आ, कुछ अपडेट है। तो विदेश में नौकरी सपना देख रहे युवाओं के लिए सुनहरा मौका है। निजी मल्टीनेशनल कंपनी आईटीआई शाहपुर में 18 और 19 फरवरी को कैंपस साक्षात्कार करवाएगी। अशोका लेलैंड कंपनी का प्लांट दुबई में स्थित है। कंपनी के एचआर विभाग के सहायक प्रबंधन राकेश शर्मा के ने बताया कि चयन होने पर युवाओं को एसोसिएट ट्रेनिंग के तौर पर रखा जाएगा। इन्हें भारतीय मुद्रा में बीस से तेईस हज़ार रुपये तक मासिक सैलरी दी जाएगी। फिटर और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के युवाओं का चयन किया जाएगा। इसके लिए अठारह से आयु जो है अठारह से तीस वर्ष की तय की गई है। आईटीआई शाहपुर के training and placement officer Abhishek Bhagwan ने बताया कि साक्षात्कार में आने वाले युवाओं के सभी प्रमाण पत्र साथ लाने होंगे। इधर थुनाग उपरोजगार उपरोजगार कार्यालय में 18 फरवरी को सुरक्षा गार्ड के 100 पदों की भर्ती होगी। चयन पर जो है तेरह से सोलह हज़ार रुपये प्रति माह वेतन दिया जाएगा। रोजगार कार्यालय, रोजगार अधिकारी उपरोजगार कार्यालय थुनाग जीवनू राम ने इसकी पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि सुरक्षा गार्ड के सौ पद यहाँ पे भरे जाएंगे। ओके, तो किसी को अगर जाना है यहाँ पे तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। शाहपुर जो ये है उनके कहाँ पे शाहपुर, अगर यहाँ पे जाना है कंपनी में तो कंपनी आईटीआई शाहपुर में होगा इनका, ठीक है, आपका जो ये होगा इंटरव्यू, और दूसरा जो है आपका वो होगा रोजगार कार्यालय I think ये। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। पालमपुर सेना भर्ती में दो हज़ार दो सौ अट्ठावन युवा दौड़ से ही हो गए बाहर। तो कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के मैदान में मंगलवार को जिला चंबा की भरमौर और जिला कांगड़ा की तहसील पालमपुर के युवाओं ने भर्ती में भाग लिया। दो हज़ार नौ सौ छियासठ युवाओं का पंजीकरण हुआ था, लेकिन दो हज़ार चार सौ तिरसठ युवा ही पहुंचे। इनमें से दो सौ पाँच युवाओं ने ग्राउंड पास किया। भर्ती निदेशक कर्नल संदीप सरोही ने कहा कि अब सरकारी चिकित्सकों की ओर से लिखा गया कोरोना लक्षण न होने का प्रमाण पत्र मान्य है। इससे युवाओं को भर्ती प्रक्रिया में आसानी हो रही है। पहले कोरोना टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट को लेकर युवाओं को परेशानी हो रही थी। इससे कई युवा जो है भर्ती प्रक्रिया में भाग नहीं ले पाए थे, ये आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ। और बुधवार को फतेहपुर व शाहपुर के युवा भाग लेंगे।
तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है कुछ, देख सकते हो आप। दो हज़ार दो सौ अट्ठावन युवा दौड़ से ही बाहर हो गए हैं और दो सौ पाँच जो है उन्होंने ग्राउंड पास किया है। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दोस्तों एस ओ एस ओ एस की प्रैक्टिकल परीक्षाएं पंद्रह मार्च से होंगी। राज्य मुक्त विद्यालय एस ओ एस उसको बोलते हैं कि दसवीं व बारहवीं कक्षा की प्रैक्टिकल परीक्षाएं जो है पंद्रह मार्च से बाईस मार्च तक चलेंगी। शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि परीक्षाओं का आयोजन सुबह नौ से बारह और दोपहर दो से पाँच बजे तक किया जाएगा। तो ये रही दोस्तों बारहवीं की डेट शीट और ये रही दसवीं की। पहले आप बारहवीं की देख लो क्योंकि आधा आधा यहाँ पे, तो ये कुछ ये देखो, ठीक है। दसवीं की साइड है लेफ्ट साइड और राइट साइड जो है वो बारहवीं या ट्वेल्थ की है। ओके, किस सब्जेक्ट की कब है? Physics, chemistry, biology, computer science, geography, physical education, accountancy. इस साइड है दसवीं वालों की science, home science, computer science, art, art भी। ओके, तो ये डेट शीट है इनकी प्रैक्टिकल परीक्षाओं के लिए, एस ओ एस के लिए। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दोस्तों तीन जिलों में जेबीटी भर्ती के इंटरव्यू स्थगित। हाईकोर्ट के रोक के बाद हमीरपुर, ऊना, बिलासपुर में सतारह और अठारह फरवरी को प्रस्तावित जेबीटी बैच वाइज भर्ती के साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू आगामी आदेशों तक स्थगित कर दिए गए हैं। प्रदेश के दूसरे जिलों में भी भर्ती को स्थगित किए जाने की तैयारी है। तो यहाँ तो अभी तीन जगह हुए हैं, हमीरपुर, ऊना और बिलासपुर। यहाँ पे कहा गया है कि दूसरे जिलों में भी भर्ती को स्थगित किए जाने की तैयारी है, तो दूसरी जगह भी स्थगित ये हो सकते हैं। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। स्कूलों को मिलेंगे पाँच सौ चौरासी टीजीटी, इसी हफ्ते आएगा बैच वाइज भर्ती का परिणाम। तो प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने नियुक्तियों की मंजूरी के लिए शिक्षा मंत्री के पास भेजी फाइल। तो पाँच सौ चौरासी पदों को इसी सप्ताह जो है बैच वाइज भर्ती का परिणाम जारी होगा और उनको जो तेरह हज़ार नौ सौ रुपये मासिक वेतन दिया जाएगा। ओके, तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। उन्नीस सौ निन्यानवे भर्ती प्रक्रिया में सामान्य वर्ग के उन्नीस सौ निन्यानवे में बीएड करने वालों का टीजीटी आर्ट्स की भर्ती में नंबर आएगा। आर्ट्स में अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे, नॉन मेडिकल में सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे के बैच के अभ्यर्थियों को मिलेगी नौकरी। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। यूजी सेमेस्टर सिस्टम की फाइनल डेट शीट जारी, बाईस फरवरी से परीक्षाएं। ये तो आपको मैं कल परसों ही बता चुका हूँ, जब कल, कल आई थी शायद डेट डेट शीट, तो मैं तो आप परसों, तो वो तो मैं आपको परसों ही बता चुका हूँ, आपको पता होगा। अगर डेट शीट नहीं देखी है तो डेट शीट देख लेना, वीडियो बनाई है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डेट शीट प्रोवाइड करवा दी है, वहीं से आपको डाउनलोड कर सकते हो। अगर वहाँ से नहीं होगी, वैसे तो हो जाएगी, अगर नहीं होगी तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। ये डेट शीट आपको मैंने बता दी है। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम घटाए एचपी प्रशासन। तो यहाँ पे दोस्तों मांग की गई है, भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन की जिला शिमला इकाई की मंगलवार को जो है राजीव भवन में हुई बैठक में छात्रों को पेश आ रही समस्याओं पर चर्चा की गई। जिला अध्यक्ष की अध्यक्षता में हुई बैठक संगठन ने कोरोना के कारण सबसे अधिक प्रभावित हुए शिक्षा क्षेत्र को देखते हुए छात्रों की परीक्षा का पाठ्यक्रम में कटौती करने की यहाँ पे मांग की है। तो ये कुछ दोस्तों यहाँ पे बताया गया है। ओके, चलिए, अभी हुआ नहीं है, ये ऐसे मांग उठाई है उन्होंने कि जो सिलेबस है उसको कम किया जाए। पीजी यूजी परीक्षा परिणाम शीघ्र घोषित करने की मांग यहाँ पे उठाई गई है दोस्तों। ये बात हो रही है राजकीय महाविद्यालय देहरी की, जो एसएफआई इकाई है ना, उन्होंने मंगलवार को अपनी विभिन्न मांगों को लेकर प्रधानाचार्य अश्विनी अवस्थी के माध्यम से जो है प्रदेश विश्वविद्यालय के कुलपति को एक ज्ञापन सौंपा है। उसमें कहा गया है कि जो परिणाम जो है यूजी और पीजी के परिणाम शीघ्र निकालें और महाविद्यालय में फ़ीस पर अठारह फीसदी जीएसटी के फैसले को वापस लें। तो इस तरह के यहाँ पे फैसले जो हैं, मांग जो है दोस्तों उठाई गई है। ओके, बाकी आप पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो। ठीक, चलिए नेक्स्ट अपडेट। एचपीयू में आज खुल जाएगा दोस्तों पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी परिसर सैनिटाइज। लाइब्रेरी में पचास फीसदी सीटों पर ही बैठ भी सकेंगे विद्यार्थी। गेट पर होगी स्क्रीनिंग, जुकाम बुखार पीड़ित विद्यार्थियों को नहीं मिलेगा प्रवेश। पुस्तकालय कार्ड बनाने का काम शुरू। पुस्तकालय में एक बार दो सौ पचास विद्यार्थी ही बैठ सकते हैं। दोस्तों यह मैं आपको पहले बता चुका हूँ, बट आज से जो है ये खुल जाएगा। ओके, ये यहाँ पे अपडेट आ चुकी है। पहले ये आया था कि इतने ही विद्यार्थी बैठ सकेंगे, ठीक है, सीटिंग प्लान था शायद वो, तो आज से ये खुल जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही दोस्तों। 22 फरवरी से खुल सकता है प्रदेश विश्वविद्यालय। तो यहाँ पे कमेंट आ रहे थे, तो यहाँ पे कमेंट आ रहे थे कि कब से खुलेगा, कब से खुलेगा। दोस्तों 22 फरवरी से खुल सकता है। ओके, 21 फरवरी तक छुट्टियाँ हैं और सरकार ने एचपी को खोलने का फैसला विश्वविद्यालय पर छोड़ा है। तो अभी 22 फरवरी से विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा नहीं हुई है, आधिकारिक तौर पर बोल रहे हैं, मतलब ऑफिशियली अभी नहीं हुई है, बट ऐसा हो सकता है। ओके, विश्वविद्यालय में कक्षाएं शुरू करने से पहले छात्रावास खोले जाने हैं। छात्रावासों में 1600 से अधिक छात्र छात्राएं जब लौटेंगे तभी परीक्षाएं कक्षाएं शुरू हो सकेंगी। छात्रावास खोले जाने को लेकर भी अभी तक कोई फैसला नहीं लिया गया है। छात्रावासों में रहने वाले छात्र मार्च छात्र जो है मार्च 2020 में कमरों में ताले लगाकर घर चले गए हैं। पीजी कोर्स की मार्च माह में परीक्षाएं भी हो, शुरू होनी है, इसलिए विद्यार्थी छात्रावासों के खुलने का इंतजार कर रहे हैं। और इन पाँच महज पाँच दिन अभी शेष बचे हुए हैं छुट्टियों को ख़त्म होने के लिए, तो इन पाँच दिनों में ही विश्वविद्यालय को फैसला लेना होगा। इसके अलावा दोस्तों पीजी के लिए मैं बता चुका हूँ, कल नोटिफिकेशन आया था, छब्बीस फरवरी अभी लास्ट डेट हो चुकी है पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के लिए। इसके अलावा बात करें बीबीए बीसीए के लिए भी बीस बीस फरवरी यहाँ पे डेट की गई है, एक्सटेंड की गई है, और जिन्होंने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया, एग्जामिनेशन फॉर्म फिल नहीं किया है उनके लिए सरकार ने एचपी खोलने के लिए प्रबंधन में छोड़ा है फैसला, तो ये आपको पता ही है। ओके, तो यहाँ पे कुछ एक दो अपडेट शायद मेरे से छूट गई, वो मैं भी आपको बता देता हूँ यहाँ पे। ओके, आज मैंने कोशिश करी है जल्दी जल्दी बताने की। दोस्तों डेट शीट की यहाँ पे कमेंट आ रहे थे कि क्या डेट शीट चेंज हो सकती है। दोस्तों डेट शीट अगर देखो, इन्होंने पहले ही टाइम दिया था कि 12 फरवरी तक कोई क्लैश है तो आप उनको ईमेल करके बता सकते थे, तब चेंज वो हो जानी थी, ठीक है। बट अभी अगर आपने दिया था उनको ईमेल करके फिर भी चेंज नहीं हुई तो वैसे ऐसा हुआ है बहुत बार कि एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं और एग्ज़ाम के बीच में भी जो है डेट शीट चेंज हो जाती है कई बार। ओके, मतलब कुछ सब्जेक्ट चेंज होते हैं, पूरी की पूरी डेट शीट चेंज नहीं होती है, जो क्लैश होते हैं सब्जेक्ट वो चेंज हो जाते हैं। ओके, तो ऐसा हो सकता है कि इस बार भी आ, हो हो मतलब चांसेस होते हैं, थोड़े बहुत चांसेस होते हैं चेंज होने के। अगर मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स बोले तो शायद हो सकता है। वैसे उन्होंने बारह फरवरी बोला था, तो अभी देखते हैं, अगर कोई आएगी तो बता देंगे आपको, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा कि ये डेट शीट चेंज हुई या नहीं हुई। वैसे चांसेस फाइनल के बाद कम ही होते हैं, बट एक दो बार हुआ ऐसा कि कुछ सब्जेक्ट के दोबारा से ये डेट शीट दे देते हैं, कुछ सब्जेक्ट जैसे एक दो सब्जेक्ट हो गए, ठीक है, तो उनकी दोबारा से दे देते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.